हेलो एवरीवन, जैसे कि लॉकडाउन चल रहा है, आप सब लोग घर पे बैठे हुए हैं, एक महीने से आपकी क्लासेस नहीं लग पा रही हैं, ठीक है। तो इस बीच हम लोगों ने डिसाइड किया है कि जब तक लॉकडाउन चलता है तब तक क्यों ना आपको ऑनलाइन सोर्सेस के थ्रू आपकी स्टडी को कंटिन्यू किया जाए। तो आज से ये ऑनलाइन जीएस का लेक्चर सीरीज शुरू होने वाला है, ठीक है। आज मैं पहला लेक्चर लूँगा जिसमें आपको इतिहास और उसका एक छोटा सा परिचय दूँगा। इसके बाद आगे लेक्चर कंटिन्यू होते जाएँगे तो आगे एक एक करके सारे टॉपिक जो इतिहास के इम्पॉर्टेंट हैं SSC, RAILWAY तथा अन्य वनडे एग्ज़ाम के लिए, वो सारे के सारे कवर किए जाएँगे, ठीक है। तो आज का पहला टॉपिक है हिस्ट्री एंड इंट्रोडक्शन, इतिहास एक परिचय, इसको देखते हैं, ठीक है। तो जैसा कि इतिहास या हिस्ट्री जो सब्जेक्ट है ये अपने आप में एक स्पेशल सब्जेक्ट है, ठीक है। इतिहास में हम अतीत काल की सभी महत्वपूर्ण घटनाओं का एक अध्ययन करते हैं। क्या करते हैं? अतीत काल की घटनाओं का अध्ययन करते हैं, ठीक है। अतीत यानी कि पास्ट, ठीक है। जो भी पास्ट में इम्पॉर्टेंट इवेंट्स हुए हैं उन सभी घटनाओं का वर्णन या इसमें विश्लेषण किया जाता है। हम सभी घटनाओं का अध्ययन नहीं करेंगे, जो भी पास्ट में घटी हैं सिर्फ महत्वपूर्ण घटनाओं का ही अध्ययन करेंगे तो वही हम इतिहास में शामिल करते हैं, ठीक है। तो कभी ना कभी तो इसकी शुरुआत हुई होगी, इतिहास as as a subject, history as a subject, कभी ना कभी इसकी शुरुआत हुई होगी कि इसको इस सब्जेक्ट के रूप में पढ़ा जाए। तो इसकी शुरुआत जो हुई थी वो ऐसा माना जाता है, ठीक है, कि इतिहास पे पहला बुक जो लिखा गया था वो हेरोडोटस के द्वारा लिखा गया था। किसके द्वारा लिखा गया था? हेरोडोटस के द्वारा। हेरोडोटस को फादर ऑफ हिस्ट्री माना जाता है, इतिहास का जनक। तो एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि कभी-कभी कि इतिहास के जनक किसे कहा गया है, तो हेरोडोटस। अब हेरोडोटस कौन थे? ये एक ग्रीक हिस्टोरियंस थे, ठीक है। ग्रीक, जैसा कि आ, आपको पता होना चाहिए कि भारत की में जैसे इंडस वैली सिविलाइजेशन है, ऐसे ही वो पूरी दुनिया में उसके समानांतर, उसके पैरेलल कई और भी सिविलाइजेशन हुई थी। तो ग्रीक सिविलाइजेशन उनमें एक महत्वपूर्ण है। तो ग्रीक सिविलाइजेशन के बाद जैसे जैसे वहाँ पर सिटी स्ट्रक्चर बढ़ता गया, ठीक है, वहाँ पर थ्योरी, फिलॉसफी आदि के बारे में ढेर सारे जो है विद्वान वहाँ पर आते गए और उन्होंने अपने थ्योरीज को लिखा या उसे समझाया, ठीक है। तो उनमें से एक थे हेरोडोटस। इन्होंने एक पुस्तक लिखा था जिसका नाम था द हिस्ट्रीज। क्या नाम था? हिस्ट्रीज। इस हिस्ट्रीज में उन्होंने ग्रेको पर्शियन वॉर का एक विवरण प्रस्तुत किया था, ठीक है। ग्रीक और जो पर्शिया, जिसे आज हम ईरान कहते हैं, यहाँ इन, इन दो क्षेत्रों के बीच में एक युद्ध हुआ था, एक वॉर हुआ था, उसी का इन्होंने डिटेल्ड एनालिसिस प्रस्तुत किया था। और इस बुक को ऐसा माना जाता है इतिहासकारों के अनुसार ये इतिहास पर लिखी पहली एक सिस्टमैटिक बुक थी, इसीलिए इतिहास के जनक हेरोडोटस को कहा जाता है। होपफुली समझ में आया होगा। तो इतिहास का जनक यानी फादर ऑफ हिस्ट्री कौन है? हेरोडोटस। कौन है? हेरोडोटस। ठीक है, अब हम आगे देखते हैं इतिहास में हम पढ़ते क्या हैं। तो इतिहास में देखिए सबसे बड़ी समस्या आ जाती है कि जैसे कि अभी तो आप लोगों के पास इंटरनेट है, हम सभी लोगों के पास इंटरनेट, जो कुछ भी आज घट रहा है वो सारा का सारा डेटा इंफॉर्मेशन कहीं ना कहीं स्टोर हो रहा है। लेकिन जब हम पुराने ज़माने में जाते हैं यानी प्राचीन काल में जाते हैं, एंशिएंट टाइम में जाते हैं, तो हमारे पास डेटा स्टोर करने की इतने ज़्यादा सामग्रियाँ, इतने ज़्यादा मटेरियल्स उपलब्ध नहीं थे। तो उस समय जो भी चीज़ें थी रिटर्न फॉर्म में थी या अनरिटन फॉर्म में थी, वो ज़्यादातर चीज़ें जो है वो ध्वस्त हो गए, वो कोलैप्स कर गए, वो रून हो गए हैं। इसीलिए इतिहास का संकलन करना यानी कंपाइल करना हिस्ट्री के सोर्सेस को बहुत ही ज़्यादा कठिन कार्य है। फिर भी इतिहास का जो कंपाइलेशन शुरू हुआ, जो हम आज हम इतिहास पढ़ते हैं, इसका कंपाइलेशन अंग्रेज़ों के द्वारा किया गया। जो भारत के इतिहास हम पढ़ते हैं उसका संकलन जो है वो अंग्रेज़ों के द्वारा प्रारंभ किया गया था। अब वर्तमान की घटनाओं का उस समय के अनुसार जो भी चीज़ें थी उनको संकलन करने में समस्या नहीं आई, लेकिन जो पुराने दो हज़ार, ढाई हज़ार, पाँच हज़ार साल पहले की जो भी ऐतिहासिक घटनाएँ थे उनको संकलित करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण चाहिए, सबसे महत्वपूर्ण समस्या ये थी कि प्रामाणिकता, कि जो भी चीज़ें इतिहास में शामिल की जा रहे हैं क्या वो प्रामाणिक है। तो फिर भी जो भी आज हमें इतिहास के सोर्सेस मिले हैं उनका अध्ययन करने के बाद जो भी इतिहास के सब्जेक्ट डिज़ाइन किए गए हैं उसमें मुख्यतः दो स्रोत हैं। हिस्ट्री के जो सोर्स हैं वो कितने हैं? वो दो हैं। पहला सोर्स है आर्कियोलॉजिकल सोर्सेस, जिसे हम पुरातात्विक स्रोत कहते हैं, तथा दूसरा कौन से होते हैं? रिटन एविडेंसेस यानी लिखित साक्ष्य। देखिए इतिहास को संकलन करने के लिए सोर्सेस की ज़रूरत ज़रूर होगी और उस सोर्स कैसा होना चाहिए? प्रमाणिक होना चाहिए। ठीक है, तो इतिहास के कितने सोर्सेस हैं? एक है आर्कियोलॉजिकल सोर्स और दूसरा है रिटन एविडेंस, लिखित साक्ष्य। एक एक करके हम देखते हैं कि ये होते क्या हैं। जैसे कि आर्कियोलॉजिकल अगर हम सोर्स की बात करें, पुरातात्विक स्रोत किन्हें कहते हैं? देखिए किसी स्थान पर जो उत्खनन के बाद जो भी साक्ष्य प्राप्त होते हैं वो सारे के सारे हमें आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज या पुरातात्विक स्रोत कहलाते हैं। पुरातत्व विभाग जैसे कि है भारत का आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, ठीक है, ये अठारह सौ साठ के आसपास अंग्रेजों के द्वारा गठित किया गया था भारतीय पुरातत्व विभाग। उस विभाग ने पुराने जितने भी अवशेषों को इकट्ठा किया और उसके बाद हमारा इतिहास तैयार किया। आज वर्तमान में कहीं कुछ भी पुरानी चीज़ें हमें मिलती है तो एएसआई ही उसका विश्लेषण करती है और उसके ऐतिहासिक खोज ऐतिहासिक रिसर्च, हिस्ट्री के रिसर्च के बाद ही उसे पाठ्यक्रम में शामिल किया जाता है, ठीक है। तो जो भी किसी भी स्थान पर उत्खनन के बाद प्राप्त होने वाले साक्ष्य होते हैं वो सारे के सारे पुरातात्विक स्रोत कहलाते हैं। इसमें बर्तन, सिक्के, आभूषण, भवन आदि के जो भी अवशेष मिलते हैं उन सबको शामिल किया जाता है। अब प्रश्न ये उठता है कि ये बर्तन, सिक्के, आभूषण ये कैसे हमें हिस्ट्री की जानकारी देते हैं। मान लीजिए पाँच हज़ार साल पहले कभी कोई बर्तन दबा हुआ था कहीं पर, आज हमें खुदाई के मिला, तो उस खुदाई में मिलने वाले बर्तन या सिक्के आभूषण के द्वारा हमें उस समय के सामाजिक जीवन के बारे में सूचनाएँ प्राप्त होती हैं। इसलिए ये सभी अवशेष हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाती हैं। इन पुराने अवशेषों के माध्यम से हम उस समय के सामाजिक आर्थिक जीवन का अनुमान लगा पाते हैं, इसीलिए ये आर्कियोलॉजिकल सर्वे ज़्यादा होते हैं। अब ठीक है, दूसरे जो सोर्सेस होते हैं उनमें से उनमें होते हैं रिटन एविडेंस, लिखित साक्ष्य। ये सबसे महत्वपूर्ण साक्ष्य होते हैं क्योंकि रिटन एविडेंसेस, लिखित साक्ष्य को सबसे ज़्यादा प्रमाणिक माना जाता है क्योंकि जो कुछ भी लिखा है वो सामने है। जो अनरिटन सोर्सेस होते हैं, आर्कियोलॉजिकल सोर्सेस, उनका एनालिसिस किया, ठीक है। तो लिखित साक्ष्य में कौन-कौन से होते हैं? इसमें धार्मिक ग्रंथ होते हैं यानी रिलीजियस टेक्स्ट बुक्स होती हैं, इसमें लिटरेरी वर्क्स होते हैं यानी कि साहित्यिक ग्रंथ होते हैं। विदेशी जो भारत में आए, जैसे कि भारत का इतिहास हमेशा से समृद्ध रहा है तो बहुत सारे विदेशी आकर्षित होकर भारत की यात्रा करते थे, तो उनके जो भी अकाउंट्स थे, उनके जो भी विवरण थे, वो हमारे लिए इतिहास के संकलन में महत्वपूर्ण हो जाते हैं। इसके अलावा विभिन्न जो राजाओं के द्वारा शिलालेख, स्तंभ लेख, पिलर आदि बनवाए गए, वो सारे के सारे हमें रिटर्न एविडेंस हैं और वो हमें इतिहास की जानकारी देते हैं। धार्मिक ग्रंथों की बात करें, रिलीजियस टेक्स्ट बुक की बात करें, तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण वैदिक ग्रंथ जिसमें वेद, उपवेद, ब्राह्मण, उपनिषद आदि शामिल होते हैं। इसके अतिरिक्त पुराण, अट्ठारह पुराण हैं, उन पुराणों के माध्यम से भी हमें काफ़ी कुछ तत्कालीन परिस्थितियों की जानकारी प्राप्त होती है। इसके अतिरिक्त धार्मिक ग्रंथों में बौद्ध और जैन ग्रंथ महत्वपूर्ण है। बौद्ध ग्रंथ में जैसे अश्व अश्वचरित सॉरी अश्वघोष के द्वारा लिखा हुआ बुद्ध चरित है या फिर त्रिपिटक है, जैन ग्रंथों में आगम है, ठीक है। तो ये सारे के सारे ग्रंथ, ये सारे के सारे टेक्स्ट बुक हमें हिस्टोरिकल इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। साहित्यिक ग्रंथों की बात करें जैसे अर्थशास्त्र जिसे कौटिल्य ने लिखा था, इसमें मौर्य वंश के सामा राजनैतिक अवस्था का एक बेहतरीन विवरण प्रस्तुत किया गया है। अर्थशास्त्र किसके द्वारा लिखा गया है? कौटिल्य, जिन्हें हम चाणक्य नाम से भी जानते हैं। दूसरा महत्वपूर्ण इसमें ग्रंथ है मुद्रा राक्षस, जिसे विशाख दत्त ने लिखा था गुप्त काल में, और ये मौर्य काल का विवरण प्रस्तुत करता है। कालिदास ने अभिज्ञान शकुंतलम लिखा था, बाणभट्ट ने हर्षचरित लिखा था। ये सारे के सारे साहित्यिक ग्रंथ, ये सारे के सारे जो भी ग्रंथ हैं ये हमें तत्कालीन समाज का के बारे में इंफॉर्मेशन यानी सूचनाएँ देती हैं। ये सारे एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। अभिज्ञान शकुंतलम किसने लिखा था, हर्षचरित किसने लिखा था, अर्थशास्त्र किसकी रचना है, ये सारे सारे हम आगे पढ़ेंगे। आज हम केवल आपको बता रहे हैं कि इतिहास में इन लिखित साक्ष्यों का क्या रोल है। इसके अतिरिक्त विभिन्न समय पर यहाँ पर विदेशी यात्री जैसे कि Megasthenes, Deimachus, Fahien, Hiuen Tsang, Al Biruni, Ibn Battuta जैसे यात्री आते रहे हैं। ये जब यहाँ पर आए, इन्होंने जो भी अनुभव किया है भारत के, भारत में जो भी एक्सपीरियंस किया है, यहाँ की सोसाइटी को उन्होंने एनालाइज किया, सोशल ऑर्डर को समझा, इकोनॉमिक ऑर्डर को समझा, पॉलिटिकल ऑर्डर को समझा। उसके बाद जो उन्होंने अकाउंट मेंटेन किया अपने देश में, तो उससे भी हमें इंफॉर्मेशन प्राप्त होती है। शिलालेख और स्तंभ लेखों में यानी कि रॉक एडिक्ट्स और पिलर्स में अशोक के द्वारा बनवाए गए शिलालेख महत्वपूर्ण हैं। तो ये सभी हमें लिखित साक्ष्य जानकारी देते हैं इतिहास की। इनको कंपाइल करके हम इतिहास को और ज़्यादा समझने की कोशिश कर पाते हैं। और अभी भी बहुत जो हमारा एएसआई है, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, भारतीय पुरातत्व विभाग है, समय समय पर विभिन्न स्थानों पर खुदाई करता रहता है, जहाँ से जो भी साक्ष्य प्राप्त होते हैं उनको उनका विश्लेषण करता है और उनके विश्लेषण के बाद इतिहास को आगे बढ़ाता है। ठीक है, इसके बाद हम देखते हैं इतिहास का वर्गीकरण, classification of history. Classification of history का मतलब इतिहास को अध्ययन के लिए कितने आधार पर बांटा गया है, सॉरी कितने प्रकार से बांटा गया है। तो इतिहास को मुख्यतः तीन भागों में बांटा गया है। पहला है प्री हिस्टोरिक पीरियड, जिसे हम प्रागैतिहासिक काल कहते हैं। दूसरा है प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड, जिसे हम आद्य ऐतिहासिक काल कहते हैं। और तीसरा है हिस्टोरिक पीरियड यानी ऐतिहासिक काल। जाहिर सी बात है, जब भी किसी भी चीज़ का वर्गीकरण किया जाता है या क्लासीफाई किया जाता है तो कोई ना कोई एक बेस ग्राउंड होना चाहिए, कोई ना कोई बेस होना चाहिए। तो यहाँ पर अगर हम बेस देखें तो बेस है क्या, रिटन एविडेंस। जैसे कि अगर हम बात करें प्री हिस्टोरिक पीरियड यानी प्रागैतिहासिक काल किसे कहते हैं, इतिहास का वह कालखंड जिसका कोई लिखित साक्ष्य उपलब्ध नहीं है उसे हम प्रागैतिहासिक काल में रखते हैं। जैसे कि पाषाण काल, स्टोन एज। स्टोन एज पाषाण काल में व्यक्ति आदि मानव की तरह जिंदगी जीता था, प्रिमिटिव लाइफ जीता था, गुफाओं में रहता था, करियर बनाने SSC RAILWAY की तैयारी नहीं करता था। पाषाण काल में कोई भी चीज़ें रिटर्न एविडेंस प्राप्त नहीं हुई हैं क्योंकि लिखता पढ़ता नहीं था। इसके बाद आद्य ऐतिहासिक काल, जहाँ पर लिखित चीज़ें तो मिली, लिखित साक्ष्य उपलब्ध हैं, लेकिन उसे हम पढ़ नहीं पाए, जैसे कि इंडस वैली सिविलाइजेशन और वैदिक सिविलाइजेशन, इन दोनों सिविलाइजेशन को हम प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड में रखते हैं। अब प्रश्न उठता है ऐसा क्या लिख दिया था जिसके आज तक हम उसको पढ़ नहीं पाए जिसको, तो इसमें देखते हैं, जैसे कि ये है हमारे पास इंडस वैली स्क्रिप्ट। ये जो स्क्रिप्ट वो यूज़ करते थे उसे न्यूमेरिकल स्क्रिप्ट या पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट, चित्रित शैली कहा जाता था। वो कुछ इशारों में चीज़ें लिखती थी, ये उनकी शैलियाँ हैं। अब यहाँ पर देखिए, ये एक मुहर है, एक सील है, जो इंडस वैली सिविलाइजेशन हमें अम, मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है, वहाँ की खुदाई से प्राप्त हुई है। तो अब ये समझ में नहीं आ रहा कि ये लिखा क्या गया है, इसमें कुछ भी क्लियर नहीं है। और इतिहासकार इतिहासकार जो भी इसका अध्ययन कर रहे थे वो समझ अभी तक इसकी गणना नहीं कर पाए हैं, इसको डिकोड नहीं कर पाए हैं कि क्या लिखा गया था। इसीलिए हम कहा जा रहा है कि इतिहास का वह कालखंड जिसका लिखित साक्ष्य तो उपलब्ध है, लेकिन लेकिन उसे हम पढ़ नहीं पाए, उन्हें उन्हें हम प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड यानी आद्य ऐतिहासिक काल में रखते हैं। अब तीसरा है ऐतिहासिक काल, जिसमें सिंपल सी बात है कि इसमें लिखित साक्ष्य उपलब्ध होंगे, रिटन एविडेंस उपलब्ध होंगे और उसमें आसानी से डेसिफर भी किया गया है। यहाँ पर वैदिक काल के बाद जो भी इतिहास रहा है, महाजनपद काल से लेकर आज तक का, ये सारा का सारा हिस्टोरिक पीरियड कहा जाता है। अब यहाँ पर थोड़ा सा डाउट ये हो सकता है, जो वैदिक सिविलाइजेशन यानी वैदिक काल है वो किस पर निर्भर करता है? वो वेदों पर निर्भर करता है। कहा ऐसा जाता है कि जो वैदिक काल का जीवन था वो वेदों पर आधारित था। और वेद जो चार होते हैं, सब जानते ही हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, ये सारे के सारे तो पढ़े गए हैं, तो फिर भी क्यों ऐतिहासिक आद्य ऐतिहासिक काल में वैदिक काल रखा गया है? तो ऐसा माना जाता है कि जो वैदिक ग्रंथ हैं वो सारे के सारे देवताओं ने लिखे हैं, पुरुषों ने नहीं लिखे हैं। मतलब ये मा, मानवीय रचना नहीं है, ह्यूमन क्रिएशन नहीं है, इसीलिए वैदिक सिविलाइजेशन को भी आद्य ऐतिहासिक काल यानी प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड में रखते हैं। तो समझ में आया होगा। तो इतिहास का वर्गीकरण तीन प्रकार से, प्रागैतिहासिक काल, ऐतिहासिक काल, ऐतिहासिक काल, रिटर्न एविडेंस नहीं तो प्रागैतिहासिक काल, रिटर्न एविडेंस है लेकिन पढ़ा नहीं गया तो आद्य ऐतिहासिक काल, और रिटर्न एविडेंस है पढ़ा भी गया, हिस्टोरिकल पीरियड कहा जाता है। अब आगे देखते हैं हिस्टोरिकल पीरियड में क्या होता है। अब हम पढ़, अब हम देखेंगे historical evolution of India, Bharat का ऐतिहासिक विकास क्रम, कि भारत का इतिहास प्रारंभ से लेकर आज तक कैसा रहा। तो जैसे कि भारत का इतिहास ऐसा माना जाता है कि सिंधु घाटी सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता के बाद वैदिक सभ्यता, वैदिक सभ्यता के बाद जब से वैदिक सभ्यता के बाद जब जनपद, महाजनपद आदि का गठन होने लगा, तब से भारत का विकास माना जाता है। तो इसको हम तीन भागों में बांटते हैं। पहला वाला भाग कहलाता है एंशिएंट इंडिया यानी प्राचीन भारत, जिसका टाइम जो है ये सिक्स सेंचुरी बीसी से लेकर सेवन सेंचुरी एडी तक है। से यहाँ पर कंफ्यूज मत होइएगा, सेंचुरी बीसी, बीसी का मतलब क्या होता है ये समझ लेते हैं। बीसी सॉरी बीसी यानी कि इसे बोलते हैं बिफोर क्राइस्ट। क्या कहते हैं? बिफोर क्राइस्ट इसे इंग्लिश में कहा जाता है और हिंदी में कहा जाता है ईसा पूर्व। अब ये क्या होता है इसको समझते हैं, ठीक है।
देखिए, जो जीएस सॉरी जीसस क्राइस्ट थे, यानी ईसा मसीह थे, इनका जब भी जन्म हुआ था उसके बाद की जो भी घटनाएँ हैं वो सारी घटनाओं को हम ईस्वी लिखते हैं, एडी लिखते हैं या सीई लिखते हैं, क्राइस्ट एरा, एडमिन डोमिनियन। जैसे कि आज चल रहा है 2020, तो 2020 जो चल रहा है हम क्राइस्ट एरा में जी रहे हैं, ईस्वी में जी रहे हैं, यानी कि ईसा मसीह के जन्म के 2020 वर्ष बाद की स्थिति है। लेकिन ईसा मसीह के जन्म के पहले की जो भी घटनाएँ थी उनको हम बीसी लिखते हैं। जैसे कि 300 बीसी अगर डेट मेंशन है तो इसका मतलब हुआ कि जीसस क्राइस्ट के जन्म के 300 वर्ष पहले, यानी आज से लगभग 2300 वर्ष पहले। तो यहाँ पर जो हम लिख रहे थे कि प्राचीन भारत की शुरुआत होती है सिक्स सेंचुरी बीसी, यानी ईसा मसीह के जन्म के लगभग 600 वर्ष पहले। और ये कब तक चलती है? ये चलती है सिक्स सेवन सेंचुरी एडी तक, यानी कि सातवीं शताब्दी ईस्वी तक चलती है। तो इसमें बहुत सारे कालखंड देखने को मिलते हैं, बहुत सारे टाइम है, बहुत सारा इतिहास देखने को मिलता है। इसमें सबसे पहले होता है महाजनपद पीरियड। महाजनपद 16 महाजनपदों का उदय हुआ था, राइज हुआ था सिक्स सेंचुरी बीसी में, उसको हम आगे देखेंगे। 16 महाजनपद, महाजनपद के बाद महाजनपदों में संघर्ष हुआ। संघर्ष में मगध महाजनपद सबसे ताकतवर मगध सबसे ताकतवर महाजनपद बन के उभरा और वो आगे चलकर मगध साम्राज्य बन गया। इस मगध साम्राज्य में एक एक करके ढेर सारे वंश डायनेस्टीज़ ने रूल किया, जिसमें हर्यक वंश, शिशुनाग वंश, नंद वंश, मौर्य वंश, शुंग वंश, कण्व वंश, सातवाहन वंश, इन सात वंशों ने शासन किया। मौर्य वंश के बाद फॉरेन रूल यानी कि विदेशी शासन शुरू हो जाता है। इसमें इंडो ग्रीक, शक, कण्व, इंडो ग्रीक, शक, पल्लव और कुषाण शासकों ने शासन किया। ये सारे विदेशी थे, लेकिन इन्होंने भारत में शासन के बाद भारतीय संस्कृति में ये पूरी तरह से घुल मिल गए। इसके बाद जो होता है इंडो सॉरी विदेशी शासन के बाद ये गुप्त काल शुरू हो जाता है। इसमें गुप्त शासक जिसमें चंद्रगुप्त, समुद्रगुप्त, कुमारगुप्त, स्कंदगुप्त, विष्णुगुप्त आदि राजाओं ने शासन किया। गुप्त काल के बाद गुप्तोत्तर काल यानी लेटर गुप्ता पीरियड, इसमें वर्धन डायनेस्टी यानी वर्धन वंश, चालुक्य वंश, राष्ट्रकूट, पाल वंश, ये सारे वंश हम देखेंगे। छोटे छोटे राजवंश आएंगे गुप्त काल के बाद। ये सारी की सारी घटनाओं का अध्ययन हम एंशिएंट इंडिया यानी प्राचीन भारत में करते हैं। प्राचीन भारत के बाद मिडेवल इंडिया यानी मध्यकालीन भारत की शुरुआत होती है, जिसका टाइम जो माना जाता है वो 712 एडी से लेकर सात सत्रह सौ एडी तक है, लगभग हज़ार वर्षों में। इसमें शुरुआत का जो टाइम है यानी 712 से लेकर 1206 तक का जो टाइम है ये अर्ली मिडिवल पीरियड कहा जाता है, पूर्व मध्यकाल कहा जाता है। इस काल के दौरान इस्लाम का भारत में धीरे धीरे प्रसार हो रहा था। यहाँ पर ढेर सारे आक्रमणकारी जैसे मोहम्मद बिन कासिम, मोहम्मद गोरी, महमूद गजनवी आदि आक्रमणकारी जो तुर्क थे, इनका आक्रमण होगा और धीरे धीरे प्रसार होगा। आक्रमण के बाद, प्रसार के बाद दिल्ली सल्तनत में पहली बार इस्लामिक शासन की शुरुआत हुई। दिल्ली सल्तनत जिसमें गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश, लोधी वंश, ये सारे वंशों ने शासन किया दिल्ली को राजधानी बनाकर। 1206 से लेकर 1526 तक इन्होंने शासन किया और ये दिल्ली सल्तनत का पीरियड कहा जाता है। दिल्ली सल्तनत का अंत 1526 में हुआ था। बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया और बाबर ने भारत में मुगल सल्तनत की स्थापना की। मुगल सल्तनत जो कि 1526 से लेकर 1707 तक चलता है। इसमें बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगज़ेब तक शासन चलेगा। औरंगज़ेब के बाद जो भी मुगल शासक आएंगे वो इतने मजबूत शासक नहीं रहेंगे, कमज़ोर रहेंगे, उनके अंडर शासन कोलैप्स कर जाएगा। धीरे धीरे भारत में एक नए एरा की शुरुआत होगी जिसे हम मॉडर्न इंडिया या आधुनिक भारत कहते हैं। इसमें सबसे पहले हम देखेंगे कि कैसे मुग़लों का पतन हुआ, कैसे मुग़ल डायनेस्टीज़ डिक्लाइन हुए, इस उनके डिक्लाइन के बाद कैसे छोटे-छोटे राजवंश उभर रहे थे। मराठा, बंगाल, पंजाब, हैदराबाद, अवध, ये सारे राजवंशों का उदय हो रहा था। फिर इसी बीच में एक महत्वपूर्ण शक्ति ईस्ट इंडिया कंपनी का आगमन होता है और धीरे-धीरे उन्होंने भारतीय शासकों को पराजित करके भारत के एक विस्तृत भूभाग पर कब्जा किया। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति तक ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में शासन रहेगा और उसके बाद भारत पूरी तरह से सीधे तौर पर ब्रिटिश शासन के अंदर आ जाएगा, जिसे अठारह सौ सत्तावन से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक का समय हम देख सकते हैं। ये ब्रिटिश शासन, ब्रिटिश रूल कहलाता है, जिसमें हम आज़ादी की लड़ाई लड़ेंगे, स्वतंत्रता का संघर्ष होगा और उस स्वतंत्रता संघर्ष के बाद उन्नीस सौ सैंतालीस को जब फाइनली हमें देश, हमारा देश आज़ाद हो जाएगा, तब से लेकर आज तक स्वतंत्र भारत का दौर प्रारंभ हो जाएगा। तो इस तरह से भारत का पूरा का पूरा ऐतिहासिक क्रम रहा है। इसमें एंशिएंट इंडिया महाजनपद पीरियड से लेकर गुप्त काल तक, मिडेवल इंडिया इसमें तुर्कों के आक्रमण से लेकर मुगल सल्तनत तक, और मॉडर्न इंडिया मुगलों के पतन से लेकर आज तक का ये पूरा का पूरा ऐतिहासिक कालखंड भारत का देखने को मिला। ठीक है, इसके बाद देखते हैं एक महत्वपूर्ण चीज़ है कि हम लोगों के दिमाग में आना चाहिए कि जैसे कि कोई भी चीज़, बर्तन है, सिक्के हैं, ये सब चीज़ें प्राप्त होती है या कोई भी वस्तु प्राप्त होती है खुदाई में, हमें पता कैसे चलता है ये वस्तु कितनी पुरानी है। इसके लेकर एक टेक्निक काम में आती है जिसे हम C fourteen dating C fourteen dating system कहा जाता है, कार्बन चौदह तकनीक कहा जाता है। ये तकनीक किस प्रकार का होता है समझ लेते हैं। इस तकनीक के माध्यम से हम किसी भी वस्तु की आयु ज्ञात कर सकते हैं। तो इसे हम रेडियो कार्बन डेटिंग भी कहा कहते हैं। अब इसको पढ़ लेते हैं। Radio carbon dating is a method that provides that provides objective age estimates for carbon based materials that organized that uh, originated from living organisms. And age could be estimated by measuring the amount of carbon 14 present in the sample. ये बहुत ही टेक्निकल भाषा में लिखा हुआ है, इसको आसान भाषा में समझ लेते हैं।
कार्बन डेटिंग तकनीक क्या होता है? सी फोर्टीन ये एक क्या है? आइसोटोप है। क्या है ये? आइसोटोप यानी समस्थानिक। समस्थानिक का मतलब होता है, केमिस्ट्री में आप लोग पढ़ोगे कि दो दो या दो से अधिक ऐसे वस्तु जिनका परमाणु क्रमांक यानी एटॉमिक नंबर सिमिलर हो तथा एटॉमिक मास डिफरेंट हो तो उन्हें हम आइसोटोप या समस्थानिक कहते हैं। तो कार्बन का ये समस्थानिक तत्व है। इस तत्व के माध्यम से हम किसी भी वस्तु की आयु निकाल सकते हैं। कैसे निकालते हैं ये समझ लेते हैं। मान लीजिए कोई वस्तु है, आज के पाँच हज़ार साल पहले वो कहीं पर दब गया, जब दब जाएगा तो उस पर विभिन्न प्रकार के जो जीव होते हैं, चाहे वनस्पति हो या जन, जो भी बैक्टीरिया वगैरह हो, उनके जो अवशेष होंगे वो धीरे धीरे उस वस्तु पर जमा होते जाते हैं, जमा होते जाते हैं। तो एक उनके ऊपर पूरी तरह से एक कार्बनिक लेयर जमा हो जाता है, ऑर्गेनिक मैटर पूरी तरह से इकट्ठा हो जाते हैं। इन्हीं ऑर्गेनिक मैटर को काउंट कर लिया जाता है सी फोर्टीन तत्व के माध्यम से। तो इससे हम पता लगा लेते हैं कि कौन सी वस्तु कितनी पुरानी है। तो आज हम लोगों ने देखा, हम लोगों ने पढ़ा जो है इतिहास का, आज हम लोगों ने सिर्फ परिचय परिचय किया, जिसमें हम लोगों ने देखा कि इतिहास के पिताजी का नाम क्या था, उनका उनका नाम था हेरोडोटस। उसके बाद हमने इतिहास को के स्रोत के बारे में देखा, आर्कियोलॉजिकल सोर्स और रिटन एविडेंसेस, आर्कियोलॉजिकल सर्वेस में खुदाई से प्राप्त होने वाले जो भी साधन प्राप्त होते हैं उनके माध्यम से कैसे इतिहास को संकलित किया जाता है उसको देखा हमने। उसके बाद हमने रिटन एविडेंस देखा, रिटन एविडेंस के बाद हमने इतिहास को क्लासीफाई किया, हिस्ट्री को क्लासीफाई किया, pre historic period, proto historic period और हिस्टोरिक पीरियड, इसे कैसे बांटते हैं ये हमने देखा। इसके बाद भारत का इतिहास, सॉरी भारत का ऐतिहासिक विकास क्रम देखा, प्राचीन भारत से लेकर आधुनिक भारत तक। तो ये आज पहला टॉपिक था। इतिहास का अगला जो टॉपिक होगा एक्चुअल में वहाँ से शुरू होगा, पाषाण काल। हम लोग पाषाण काल से शुरू करें कि वे करेंगे स्टोन एज, फिर इंडस वैली सिविलाइजेशन, फिर वैदिक सिविलाइजेशन, फिर एंशिएंट इंडिया, फिर मिडेवल इंडिया और फिर मॉडर्न इंडिया तक चलेंगे। तो आज का ये पहला लेक्चर था। आगे के लेक्चर जैसे ही कंप्लीट होंगे वो अपलोड कर दिए जाएंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।